Hello guys, welcome back to our YouTube channel. So guys, यहाँ पे देख लीजिए हमारे पास में है Mahindra Scorpio S11 classic वाली, और आज मैं इसका दिखाने वाला हूँ आप सभी को इंस्ट्रूमेंट कंसोल, म्यूजिक सिस्टम, इसकी पूरी जानकारी दूंगा और साथ में ऑटो एसी में क्या क्या फीचर्स दिए हुए हैं इस स्कॉर्पियो में, वो भी मैं पूरा आपको सभी को बताने वाला। टोटली जो डैशबोर्ड में हमारे बटन्स हैं उनका मैं पूरा आज एक क्विक ओवरव्यू बताने वाला हूँ। सो गाइस, यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अपने ऑटो एसी से। जो एसी का एयर कंडीशन सिस्टम दिया उसमें क्या क्या बटन्स हैं, क्या क्या उनका काम है। सो गाइस, यहाँ पे देख लीजिए, ये जो बटन दी हुई है ये हमारे फैन के लिए। इससे क्या है, अपना फैन का जो सर्कुलेशन है एयर का, उसको थ्रो जो है बढ़ा कम कर सकते हैं, कितनी स्पीड में फैन चलाना है उसके लिए दिया हुआ है। यहाँ से आप अपने टेम्परेचर को बढ़ा घटा सकते हैं कि कितने टेम्परेचर में आपको मैनुअली इसको सेट करना है या ऑटो पे भी आपको कितना टेम्परेचर चाहिए वो आप यहाँ पर से कर सकते हैं। आपको वेदर यानी एयर कहाँ से चाहिए, हवा कहाँ से चाहिए, यानी आपको फेस पे चाहिए, फेस और लेग पे चाहिए, ओनली लेग पे चाहिए, आपको आगे फ्रंट में चाहिए शीशे पे और लेग पे चाहिए, उसके लिए है ऑप्शन दिया हुआ है। चारों ऑप्शन ये देख लीजिए। ये डिफॉगर है, ठीक है। डायरेक्ट अगर फ्रंट का डिफॉगर की बात करें तो यहाँ पे हमको दिया हुआ है, और रियर का डिफॉगर कहाँ पे दिया हुआ है ये तो हम भी अभी कंफ्यूज हैं कि हमारा रियर का डिफॉगर दिया कहाँ पे है। सो रियर का जो डिफॉगर है वो दिया हुआ है हमारा इस साइड में। यहाँ पे देख लीजिए, ये बटन यहाँ पे रियर के डिफॉगर के लिए, मुझे तो लग रहा था ऐसा तो नहीं, स्कॉर्पियो ने हटा ही दिया, mahindra ने हटा ही दिया उसको। तो यहाँ पे हो गया। डैशबोर्ड में जो बहुत ज़रूरी चीज़ होती है होता है चार्जिंग पॉइंट, वो हमको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। यहाँ पे डायरेक्टली आप कोई USB plug in नहीं कर सकते हैं, नॉर्मल आपका जो चार्जर है वही आप लगा सकते हैं इस जगह पे और फ़ोन को चार्जर के थ्रू कनेक्ट करके चार्ज कर सकते हैं। यहाँ पे जो है आप अपना फ़ोन वगैरह रख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इस साइड में कि इसमें क्या क्या दिया हुआ है। भैया ये तो गाड़ी की मेन चीज़ होती है और उसमें देखना होगा कि क्या क्या इसमें दिया हुआ है। यहाँ पे इसके मेन्यू पे जाते हैं, मेन्यू पे आपको नेविगेशन का ऑप्शन मिल जाता है देखने को। नेविगेशन के साइड में मिल जाता है ब्लूटूथ, यहाँ पे रेडियो, म्यूज़िक, सेटअप और ऐप्स। तो ऐप्स खोल के देख लेते हैं कि ऐप्स में क्या क्या देखने को हमको मिल जाता है। तो ऐप्स जैसे ही खोला तो यहाँ पे ऑक्स का ऑप्शन आया है, यहाँ पे आया ब्लूटूथ और कार्बिट लिंक आया है, इक्वलाइज़र आया है, म्यूज़िक आया है, स्टीयरिंग व्हील आया है, सेटिंग आया है और आया है यहाँ पे रेडियो का ऑप्शन। तो स्टीयरिंग व्हील्स में देख लेते हैं कि क्या क्या यहाँ पे आया है। स्टीयरिंग व्हील्स में अपनी बटन्स का कंट्रोल आप यहाँ से सेट कर सकते हैं, किस हिसाब से क्या आपको कंट्रोल्स चाहिए वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर रीसेट भी कर सकते हैं, यहाँ से बाहर निकल सकते हैं, इसको छेड़ेंगे नहीं बिल्कुल हम। यहाँ से आ जाते हैं सेटिंग पे। सेटिंग में क्या क्या आता है, नेटवर्क, इंटरनेट सेटिंग, यहाँ पे देखने को एंड्रॉयड सिस्टम लगा हुआ है ना, तो उसी हिसाब से पूरी सेटिंग दी हुई है। ऐप्स एंड नोटिफिकेशन की सेटिंग दी हुई है, डिस्प्ले की सेटिंग यहाँ पे दी हुई है, साउंड, लोकेशन और user and account, car setting, Google और सिस्टम। तो यहाँ से पहले नंबर में देख लेते हैं नेटवर्क एंड इंटरनेट की सेटिंग में क्या क्या हमको देखना हो। यहाँ पे वाईफाई अपना सेम वही मोबाइल वाला सिस्टम पूरा दिया हुआ है कि क्या क्या आप इसमें कनेक्ट करा सकते हैं, वो सब आप यहाँ पे कनेक्ट ईजिली करा सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पे ऐप्स एंड नोटिफिकेशन में आपके जितने भी ऐप इसमें पड़े हुए हैं उनकी सारी डिटेल्स यहाँ पे आप सभी को मिल जाएंगी। जो जो ऐप इसमें पड़े हुए हैं, प्रीलोड आए हैं वीडियो वगैरह चलाने के लिए, उनको आप अनइंस्टॉल इंस्टॉल यहाँ से कर सकते हैं। नोटिफिकेशन एंड डिफ़ॉल्ट ऐप्स का भी ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। अगर अब बात करते हैं डिस्प्ले की, डिस्प्ले में हमको जो है यहाँ पे ब्राइटनेस लेवल देखने को मिल जाता है, वॉलपेपर, ब्राइटनेस मोड, वॉलपेपर खोल के देख लेते हैं। अच्छा, इसमें लाइव वॉलपेपर और वॉलपेपर्स का ऑप्शन दिया हुआ है, तो जो भी वॉलपेपर है वो सब यहाँ पे आप लगा सकते हैं, सेट कर सकते हैं। ये वाला प्रीसेट था तो यही मैं लगा देता हूँ। लाइव वॉलपेपर भी चला सकते हैं और ब्राइटनेस मोड भी देख सकते हैं। ऑटो करना है, लाइट करना है, डार्क करना है, सब यहाँ से आप कर सकते हैं। उसके बाद में जो है फोकस ऐप, यहाँ पे देखिए लैंडस्केप लगा हुआ है, फॉन्ट साइज देख सकते हैं, वो तो नॉर्मल सी चीज़ें हैं। कॉन्ट्रास्ट, सेचुरेशन, ये सब कुछ आप सेट कर सकते हैं। एडवांस में भी बहुत सारी सेटिंग्स इसमें दी हुई हैं। अब बात करते हैं साउंड में। साउंड में क्या क्या मिल जाता है। साउंड में जो है हमको देखने को मिलता है ये देखिए रिवर्स म्यूट, अगर आप कार को अपने बैक करेंगे तो यहाँ से म्यूट वगैरह कर सकते हैं। स्पीड वाला है, अगर स्पीड कम होगी तब आपका कार का वॉल्यूम जो है स्लो हो जाएगा। और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं, navigation, auto channel, navigation volume, और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं, तो इनको छोड़ देते हैं। लोकेशन पे देखिए, लोकेशन पे क्या है, लोकेशन में आपका जो है पूरा लोकेशन मोड वगैरह सब दिखा रहा है। तो मैं जल्दी जल्दी खोल के आप सभी को दिखा रहा हूँ फाइनली। अब आ जाते हैं यूज़र अकाउंट पे, तो जो भी यूज़र अकाउंट हैं वो सब यहाँ पे आप अपने भर सकते हैं। इसके बाद में कार सेटिंग, कार सेटिंग में बहुत सारी चीज़ है, इनको आप देख लीजिए जल्दी जल्दी। स्टीयरिंग व्हील और अपडेट वगैरह के भी ऑप्शन दिए हुए हैं। यहाँ पे जो है <clears throat> car setting में अपने अपडेट वगैरह भी सब कर सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट भी कर सकते हैं। और यहाँ पे गूगल सर्विस है, यहाँ पे आ जाते हैं सिस्टम। सिस्टम पे आपको देखने को मिलेगा language, input, date and time, developer option and about device, तो इसको भी कर देते हैं। अब हम बैक, तो फाइनली ये था। अब रेडियो तो रेडियो ही है, म्यूज़िक में क्या क्या देखने को मिलता है ये मैं आप सभी को दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए म्यूज़िक खोला, वैसे ही प्ले हो गया। तो यहाँ से आप प्ले पॉज कर सकते हैं, नेक्स्ट कर सकते हैं, इक्वलाइज़र, बैक और रिपीट सॉन्ग कर सकते हैं, USB आई और SD card play जिससे आप सभी को लगाना है वो आप यहाँ पे ईजिली लगा सकते हैं। तो इसको कर देते हैं बैक, इसमें इतना ही था। अब ये तो हो गया कार्बिट लिंक, इससे फ़ोन को अपने कनेक्ट करा सकते हैं। तो इक्वलाइज़र देख लेते हैं, ये सब पूरा इक्वलाइज़र दिया हुआ है। यहाँ से जहाँ का स्पीकर आपको चलाना है वो सब कंट्रोल कर सकते हैं। डिफ़ॉल्ट पे लगा हुआ है, डिफ़ॉल्ट पे, और जो भी आपको इसमें लगाना है वो सब आप लगा सकते हैं। अभी आ जाते हैं ब्लूटूथ पे। ब्लूटूथ तो नॉर्मली है, जैसे ब्लूटूथ कनेक्ट है जिससे वो सब आप कनेक्ट करा सकते हैं।
तो यहाँ पे वीडियो पे आए तो वीडियो में नो सिग्नल, अभी ऑक्स में अच्छा नो सिग्नल आ रहा है, तो इसको कर देते हैं बैक। अब यही था एक छोटा सा इसका। तो अभी क्या है, अभी आ जाता है अपने स्टीयरिंग कंट्रोल्स पे। स्टीयरिंग कंट्रोल्स में हमको जो है यहाँ पे क्रूज़ कंट्रोल का ऑप्शन देखने को मिलता है। क्रूज़ को रीसेट कर सकते हैं, यहाँ से सेट कर सकते हैं, स्पीड घटाने बढ़ाने के लिए होता है। यहाँ पे सोर्स है, सोर्स से आपको USB play करना है, जो भी प्ले करना है, ऑक्स प्ले करना है, ब्लूटूथ प्ले करना है, वो आप यहाँ से कर सकते हैं। म्यूट अनम्यूट कर सकते हैं, वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं, कॉल कट एंड पिक कर सकते हैं यहीं से आप लोग इसकी। अब जो है अब आ जाता है वाइपर कंट्रोल्स में। वाइपर में जो है आप रियर के वाइपर को कंट्रोल कर सकते हैं हाई लो स्पीड में, यानी 3 स्पीड यहाँ पे दी हुई है। और साथ में ये टॉगल काम नहीं करता है, यानी ये जो है रियर के वाइपर के लिए दिया हुआ होता है। तो वाइपर कंट्रोल्स में इतना था। अब आ जाते हैं इस साइड में लाइट्स कंट्रोल में। ऑटो लाइट्स हमको शायद इसमें देखने को नहीं मिल रही हैं, बाकी लाइट्स आप अपनी कंट्रोल्स कर सकते हैं। यहाँ से ये हमारी फॉग लाइट हो गई, उसके बाद में ये मेन लाइट हो गई हमारी, ये देखिए फॉग लाइट और ये मेन लाइट, इसको अपर डिपर आप यहाँ से कर सकते हैं। साथ में ये हो गई हमारी नीचे की फॉग लाइट्स, ये देखिए ये फॉग लाइट्स हो गई, और ये इंडिकेटर हो गया, इधर का इंडिकेटर ये हो गया, इसको कर देते हैं बंद। और अब आ जाते हैं थोड़ा सा इसके बारे में आप सभी को बता देते हैं। हालांकि इसके ऊपर एक फिल्म, प्रोटेक्शन फिल्म चढ़ी हुई है, वो गंदी है, तो थोड़ा सा इग्नोर करिएगा उसको, या जूम करके देखता हूँ। आप देखिए ठीक आ रहा है। यहाँ से क्या क्या आता है, यहाँ से आपकी ट्रिप ए ट्रिप बी दो ऑप्शन आते हैं। इस साइड से जो है आपका कुछ नहीं आ रहा है। अच्छा, ट्रिप रीसेट करने के लिए है, हाँ तो दद्दा से पूछ लिया आपने, ट्रिप रीसेट करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन है। भैया दद्दा की गाड़ी तो दद्दा से पूछना पड़ेगा। यहाँ पे जो है, यहाँ पे रियर का डिफॉगर है, यहाँ अगर इसको प्रेस कर देंगे तो पीछे की फ्यूल लिड जो है वो ओपन हो जाएगी। यहाँ से बीम एडजस्ट होती है। बीम मतलब अभी देखो जैसे ये लाइट ऊपर जा रही है, अभी ध्यान से लाइट को आप देखना इधर, ये लाइट अभी ऊपर है, अभी इसको बीम को नीचे करेंगे, अभी नीचे ही है, और अब बीम को ऊपर किया तो ये देखिए धीरे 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 ये यहाँ पे फोकस करना आप इस जगह पे, लाइट ये ऊपर चली गई। अभी इसको नीचे करते हैं तो ये देखिए लाइट हमारी नीचे आ गई। जैसे कि जब लोड ज़्यादा होगा कार पे तो कार जो है पीछे से उठेगी तो लाइट इसके ऊपर जाएगी, उसको नीचे कर सकते हैं। अगर कम लोड है तो आगे की झुकेगी तो लाइट उठा भी सकते हैं। इसके लिए है। यहाँ से अपने मिरर्स को जो है वो सेट कर सकते हैं, मिरर्स को जो जिस तरीके से मूव करना है वो मूव कर सकते हैं। ये देखिए, तो ये हो गया। फाइनली दोस्तों एक यही था dashboard में, इसके क्या क्या है वो मैंने आप सभी को सब बता दिया है। और अगर ड्राइवर साइड के गेट की बात करें तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे हमको चारों पावर विंडो के कंट्रोल्स और साथ में पीछे वाला जो यानी लॉक अनलॉक विंडोज़ कर सकते हैं, इससे पीछे वाली विंडोज़ जो है वो बटन काम करना बंद हो जाएगी, वही लॉक अनलॉक हो जाएगी। सो फाइनली गाइज इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। I hope ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को, पास ही में दिख रहे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि इसी तरीके के वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट आप तक आसानी से पहुँच सकें। धन्यवाद।